हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का एक बार फिर AVS Online study में स्वागत है। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल्स की बात हम लोग आज करेंगे। <clears throat> ये इलेक्ट्रोड विभव या electrode potential क्या होता है, जैसे देखिए एक हम लोग सॉल्यूशंस ले लें, इस सॉल्यूशन में हम लोग कॉपर सल्फेट ले लें और इसमें एक जिंक राड इमर्स करा दें। जिंक राड हम लोग डाल, ये डाल दिए। कुछ देर के बाद यदि हम लोग एक्सपेरिमेंटली देखें तो कुछ इस तरह से पाएंगे, जितना भाग जिंक राड का कॉपर सल्फेट सॉल्यूशंस के अंदर है वो कुछ इस तरह का हो जाता है। मतलब ये जो पार्ट अंदर है उसकी स्थिति कुछ इस तरह से हो जाती है और यहाँ पर कॉपर का प्रेसिपिटेशन हो जाता है, मतलब कॉपर एकत्रित हो जाता है। एक्चुअली इसमें रिएक्शंस हुआ Z N plus C U S O four gives out Z N S O four plus C U, मतलब जिंक से जिंक सल्फेट का होना। एक्चुअली इसमें कुछ जुड़ रहा है तो जहां भी जुड़ता है उसको ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन बोलते हैं। कॉपर सल्फेट से कॉपर में जैसे लग रहा है कि कॉपर सल्फेट से कुछ बाहर हुआ तब तो कॉपर बना, माने कोई बाहर हुआ तो जहां बाहर की बात आती है रिडक्शन ऑफ रिएक्शंस की बात होती है। मतलब एक रिडॉक्स रिएक्शंस क्रिएट हो गया। इस रिडॉक्स रिएक्शंस के क्रिएट होने के कारण जो है इस मेटल के अंदर एक डिस्टरबेंस क्रिएट हो जाता है। कहने का मतलब यह है कि जो पार्ट सॉल्यूशन में प्रेजेंट है उसमें एक रिएक्शन होने लगता है या उसके कारण एक रिडॉक्स रिएक्शन क्रिएट हुआ, उसी डिस्टरबेंस को हम लोग उस मेटल का electrode potential बोलते हैं। माने जब किसी मेटलिक राड को किसी इलेक्ट्रोलाइट के सॉल्यूशन में इमर्स कराते हैं तो मेटलिक राड और सॉल्यूशन के बीच एक पोटेंशियल, एक डिस-, एक डिस्टरबेंस क्रिएट हो जाता है, जिसको हम लोग उस मेटल का electrode potential या इलेक्ट्रोड विभव बोलते हैं। अब इसी में एक नाम आएगा standard electrode potential, मानक इलेक्ट्रोड विभव। अब ये standard electrode potential क्या होता है, इसी में दो बातें हम कर दें, 25 डिग्री सेल्सियस वन एटीएम प्रेशर। और एक चीज और, ये जो सॉल्यूशन है इसकी कॉन्सेंट्रेशन हम ले लें वन मोल पर लीटर, या ये कहिए कि इसकी मोलिटी वन है। मतलब यदि हम कोई भी इलेक्ट्रोलाइट विद्युत अपघट्य ले लें जिसकी कॉन्सेंट्रेशन जो है वन एम हो और 25 डिग्री सेल्सियस और एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो, उस कंडीशन में जब किसी मेटलिक राड को किसी इलेक्ट्रोलाइट के सॉल्यूशन में हम लोग इमर्स कराते हैं तो मेटलिक राड और सॉल्यूशन के बीच एक डिस्टरबेंस क्रिएट हो जाता है, जिसको हम लोग उस मेटल का standard electrode potential कहते हैं। अच्छा, electrode potential हम लोग ई या ई ऑफ द सेल से रिप्रेजेंट करते हैं। इसकी वैल्यू आता है E cathode minus E anode. इसको ईएमएफ भी बोला जाता है, ईएमएफ इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। इसको E naught of the cell से रिप्रेजेंट करते हैं। This is equal to E naught cathode minus E naught anode. मतलब कैथोड और एनोड दोनों का ये standard electrode potential है। कैथोड पर रिडक्शन होता है, कैथोड पर हमेशा याद रहे रिडक्शन होता है, एनोड पर हमेशा याद रहे ऑक्सीडेशन होता है। तो ये फार्मूला था और ये डिफिनीशन था।